Prabhu Yishu मसीह का नाम आपको धन्य बनाए। एक लिदिया नाम जगह का राजा था। उस राजा का नाम क्रिसास था। और लिदिया जो जगह थी, ये जो आज का तुर्की है, उसका एक इलाका था करीब 500-600 साल ईसा पूर्व के समय में 590 बीसी के आसपास। और क्रिसिस लिदिया का राजा था। इसका जन्म 590 ईसा पूर्व हुआ था। और जब ये राजा बना तो ये 14 वर्ष तक इसने राज्य किया। और फारस के राजा Khosrow, Cyrus the Great, Persian king जो था, उसके द्वारा वो हराया गया। और क्रिसस राजा अपने आप को सबसे ज्यादा खुश व्यक्ति इस पृथ्वी पर मानता था, हैप्पीएस्ट ऑफ मॉर्टल्स। और उसके घर में बहुत कीमती चीजें उसने रखी थी, बहुत ऐसा सामान, महँगा महँगा सामान, दूर दूर देश के वैल्यूएबल आइटम्स उसने अपने घर में सजा रखे थे। और इसलिए वो अपने आप को बहुत ही धन्य व्यक्ति समझता था, सबसे खुश दुनिया में। तो एक बार उसने यूनान के एक बुद्धिमान व्यक्ति सोलोन को अपने घर में न्योता दिया। और सोलोन यूनान का, ग्रीस का सात बुद्धिमान व्यक्तियों में से एक बुद्धिमान व्यक्ति माना जाता था। और वास्तव में वो वो सात लोग जो थे यूनान के, उनको यूनान के सात ऋषि कहा जाता था, सेवन सेजेस ऑफ ग्रीस। और सोलोन उसमें से शायद पहला व्यक्ति था दुनिया का जिसने लोकतंत्र की नेव रखी, डेमोक्रेसी, है ना। उससे पहले डेमोक्रेसी की सही परिभाषा और कार्यशीलता नहीं थी, लेकिन सोलोन ने यह बात एथेंस से शुरू की, ग्रीस से शुरू की, है ना। और आज हम देखते हैं दुनिया के बहुत सारे देश डेमोक्रेसी को फॉलो करते हैं, हमारे देश को इंक्लूड किया जाता है।
तो सोलोन जब उसके आ, उस आलीशान महल में आया तो उसको एक विशेष कमरे में उसका स्वागत किया गया जो बहुत ही खूबसूरत था और अद्भुत अद्भुत चीजों से भरा हुआ था। लेकिन सोलोन बहुत गंभीर और कोई अचंभा उसने नहीं दिखाया ये सब चीजें देखकर। वो बहुत नॉर्मल रहा और उसने कोई भी टिप्पणी नहीं की, कोई कमेंट्स नहीं दिए राजा के सारे शान को देखकर। तो राजा बहुत गुस्सा हो गया और उसने सोलोन से क्रोध में कहा कि क्या तू मुझे सबसे खुश व्यक्ति नहीं मानता दुनिया का? क्या मेरे पास खुशी की सारी चीजें नहीं हैं? तो सोलोन ने उसको एक जवाब दिया। सोलोन ने कहा कि एक व्यक्ति तब वास्तव में खुश कहा जा सकता है अगर परमेश्वर उसकी खुशी को जीवन के अंत तक बनाए रखे। एक व्यक्ति वास्तव में तब खुश कहा जा सकता है अगर परमेश्वर उसकी खुशी को जीवन के अंत तक बनाए रखे। और जब सोलो माफ करना, जब क्रिसस राजा हराया गया कुसरू के द्वारा, तो कुसरू उससे विपरीत स्वभाव का था। कुसरू के लोग उससे बहुत प्यार करते थे और वो अपने धन को काफी दे देता था। उसका कहना था कि मेरे लोगों के दिल और उनकी भावनाएं मेरा खजाना है, है ना? भजन बत्तीस Bible में एक भजन है और उसकी पहली दो आ, वाक्यों में लिखा है, क्या ही धन्य है वह जिसका अपराध क्षमा किया गया, जिसका पाप ढांपा गया हो। क्या ही धन्य है वो मनुष्य जिसके अधर्म का यहोवा लेखा ना ले और जिसकी आत्मा में कपट ना हो। क्या ही धन्य है वो व्यक्ति। Raja Krisas अपने आप को धन्य समझता था, लेकिन एक बुद्धिमान व्यक्ति ने भी इस बात का बयान दिया कि वो धन्य नहीं है वो व्यक्ति। Raja Krisas धन्य नहीं है।
लेकिन परमेश्वर का वचन कहता है, कौन सा व्यक्ति धन्य है? धन्य वो है जिसका अपराध क्षमा किया गया, जिसका पाप ढांपा गया, जिस मनुष्य के अधर्म का लेखा परमेश्वर Prabhu Yishu नहीं लेता और जिसकी आत्मा में कपट नहीं है। ये जो धन्य शब्द है, इसका जो मूल अर्थ है, ये धन्य शब्द बहुवचन में है, प्लूरल में है। यानी ऐसा व्यक्ति वो बहुत खुश है, खुश खुश व्यक्ति है वो, जिसके अपराध क्षमा किए गए, जिसका पाप ढांपा गया, जिसके अधर्म का परमेश्वर लेखा नहीं लेता। तीन शब्द यहां पे, अपराध और पाप और अधर्म। अपराध होता है जब एक व्यक्ति सीमा को लांघ देता है। पाप वो होता है जब एक व्यक्ति उस स्तर तक नहीं जीता, मिसिंग the mark. और अधर्म घिनौने काम होते हैं, नैतिक बुरे काम होते हैं। लेकिन जिस व्यक्ति का अपराध क्षमा किया गया, जिस व्यक्ति का पाप ढांप दिया गया, जिस व्यक्ति के अधर्म का परमेश्वर लेखा नहीं लेता, वो व्यक्ति वास्तव में धन्य है, वो व्यक्ति खुश खुश व्यक्ति है। और ऐसे व्यक्ति की आत्मा में, आत्मा में से परमेश्वर कपट को हटा देता है, उसकी आत्मा में अब कपट नहीं है। निर्गमन चौंतीस अध्याय के सात वचन में, हजारों पीढ़ियों तक निरंतर करुणा करने वाला परमेश्वर, अधर्म और अपराध और पाप का क्षमा करने वाला। Bible का परमेश्वर अधर्म और अपराध और पाप को क्षमा करने वाला है ना। मीका सात अठारह उन्नीस में लिखा है, तेरे समान ऐसा परमेश्वर कहां है जो अधर्म को क्षमा करे और अपने निज भाग के बचे हुए लोगों के अपराध को ढांप दे। वह अपने क्रोध को सदा बनाए नहीं रखता, क्योंकि वह करुणा से प्रीति रखता है। वह फिर हम पर दया करेगा, हमारे अधर्म के कामों को लताड़ डालेगा। तू उनके सब पापों को गहरे समुद्र में डाल देगा। वह आपके सब पापों को नजर से हटा देगा। Prabhu Yishu ने अपना लहू इसलिए बहाया ताकि हमारे पाप धुल सके, हटा दिए जाए, अपराध क्षमा किया जाए, पाप ढांप दिया जाए और हमारे अधर्म का लेखा हमारे अकाउंट में ना डाला जाए, परंतु दूर किया जाए।
रादर बल्कि वो हमारे अकाउंट में अपनी धार्मिकता देता है, हमें धर्मी कहता है। इसलिए उसने क्रूस पर अपने प्राण दिए, इसलिए उसने क्रूस पर अपना पवित्र लहू बहाया, हमारे पापों की सजा को उठाया, हमारे श्राप को अपने सिर पर उठाया। वो कांटों का ताज वो श्राप को दिखाता है, है ना। आपके आ, जो पूर्वजों से चला हुआ श्राप आ रहा है आपके परिवार में, उसको उसने उठा लिया। अब आपको अपने पापों से पश्चाताप करना है, Prabhu Yishu पे विश्वास करना है, है ना। तब आप वास्तव में एक खुश खुश धन्य व्यक्ति बनोगे, है ना। संसार की चीजों से धन्य नहीं बनते। खुशी वो होती है जो जीवन के अंत तक बनी रहती है। पापों की क्षमा, अनंत जीवन ऐसी खुशी है जो इस जीवन के बाद भी बनी रहती है, कभी खत्म नहीं होती, है ना। तो Prabhu Yishu से प्रार्थना करें, अपने पापों से पश्चाताप करें और Prabhu Yishu के क्रूस के उस महान पवित्र बलिदान पर विश्वास करें। वो आपका उद्धार करेगा, आपकी आत्मा को भयानक दंड से बचा लेगा। परमेश्वर आपको आशीष दे।